बच्चों अभी आपने देखा कि जब किसी संतल पर हम दिशाओं को प्रदर्शित करना चाहते हैं तो हमारे पास चार मुख्य दिशाय होती हैं पुर्व, पशिम, उत्तर और दक्षिट और इनके बीच की इस्थान के लिए भी हमने कुछ उप दिशाय देख ली जिसे आपने उत्तरपूर, उत्तरपशिम, दक्षिनपूर और दक्षिनपशिम के नाम से जाना लेकिन किसी संतल पर या बड़े भूभग पर जब हम देखना चाहें तो इनके बीच बहुत सारे ऐसे इस्थान होते हैं जो ठीक ठीक इन आठ दिशाओं में नहीं आते तो उसके लिए हमने फिर क्या किया था हमने इन उप दिशाओं के बीच में पर रेखाएं खीची और हमको आठ और उप दिशाय मिल गई और हमने उनका भी नाम करण कर लिया लेकिन वो पहले वाली समस्य तो अभी भी बनी है जब इन दिशाओं के आधार पर पित्वी की किसी भूभाग के किसी स्थान के बारे में बताना चाहेंगे कि वो इसके कितनी दूरी पर या कहां पर किस दिशा में है तो इतनी जानकारिया परयाप्त नहीं होती है तब इसके लिए हम हम कोरों के इस्तमाल करते हैं कोर जी हाँ जिसे आपने रेखा गडित पर अच्छी तरह से पढ़ा है और बहुत सारे जगों पर आपने इसका इस्तमाल किया है तो आप सोच सकते हैं कि यहां हम कोर के इस्तमाल कैसे करते हैं तो आपको याद होगा जब आप कोर की बात करते हैं तो एक ऐसा बिंदू होता है जहां पर कोर बन रहा होता है और एक आधार रेखा भी होती है जहां से आप कोरों को नापना शुरू करते हैं तो ठीक हमें यहाँ पर उस तरह की दो चीज़ों की तरुड़त पड़ेगी जैसे माल लीजे हम रैपूर में हैं और रैपूर से हम जगबलपूर के दिशा जानना चाहते हैं या रैपूर से हम कलकता के दिशा जानना चाहते हैं तो हमें रैपूर पर जो बिंदू लेना और फिर हम उस इस्थान के कौन की गंड ना करेंगे जिस इस्थान के बारे हम पता करना चाहते हैं। इसे आप इस संतल पर समझ सकते हैं. माल दीजिए यहां पर आपका वो बिंदू है, जहां से आप कोण या किसी इस्थान की लोकेशन को जगा को पता करना चाहते हैं, तो इस अब से पहले इस बिंदू का माधार बिंदू मानेंगे, मूल बिंदू मानेंगे, और यहां से होकर जाने वाली जो उत्तर दक्षिन दिशा को मिलाने वने रेखा है, उसको हम अधार रेखा मानेंगे. और एक ऐसे चांदे का उपयोग करेंगे, जो शून्य से लेकर 360 डिग्री तक माप कर सकता है, यानि पूरा वृत्ता का चांदा, आपके कमपास बाक्स में जो चांदा है, वो आधे वृत्त के बराबर होता है, आधे वृत्त के जैसा होता है, लेकिन यहां पर हम जिस चांदे के बात कर रहे हैं वो पूरे वृत को प्रदाशित करता है डिस कह सकते हैं आप उसको तो उसको हम इस तरह से रखेंगे कि उसका जो मद्द बिंदू है वो उस इस्थान पर हो जहां पर आप खड़े हुए हैं और उसकी जो शुन्ने वाली रेखा है वो ठीक उत्तर दक्षिन को मैलाने वाले रेखा पर पढ़े तो यह जो उत्तर दिशा को जाने वाली रेखा है इस इस्थान से वो आपके चांदे के शुन्ने पर होगी अब आप बात पूछ सकते हैं कि मुझे नापना किधर है इस तरह पढ़ना है या इस तरह पढ़ना है क्योंकि चांदे पर दोनों तरह पैमाने बने होते हैं जो दोनों दिशा में पढ़े जा सकते हैं तो यहां पर हमें यह सावधानी बरतनी है कि हमारा जो माफ होगा वो दक्षिना वर्थ होगा यानि घड़ी की सुई की दिशा में दो दिशा हो सकती हैं घड़ी की सुई की दिशा में और घड़ी की सुई की विपरीज दिशा में तो घड़ी की सुई की दिशा को हम clockwise direction भी कहते हैं तो हमें यहाँ पर जो कोड पढ़ना है वो clockwise direction में यह घड़ी की सुई की दिशा में पढ़ना है तो चले एक बर हम पढ़ा के देखें मालनी जे हम ने इस सम्तल पर तीन इस्थान चुन रखे हैं जैसे एक इस्थान वहाँ एक इस्थान वहाँ और एक इस्थान वहाँ पर सा है और मालनी जे यह बिंदू ओ है जहां से आप सारी जगों के बारे हम पता करना चाहते कि किस दिशा में है तो हम ने यहाँ पर चांदा रख दिया और चांदे को ठीक उसी तरह से रखा है जैसे अभी हमने बात की पर 28 डिग्री पर दिखाए पड़ रही है तो हम कहेंगे कि बिंदू A या बिंदू A बिंदू O से 28 डिग्री पर इस्थीथ है अब B के बारे में देखिए B यहां कहीं पर है तो आपने शुनने से लेकर 90 90 से 180 यहां पर किया और थोड़ा सिसके आगे आगे और आप देख यहां पर एक बिंदू S को देख रहे हैं यह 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 बिंदू S जब आप चांदे पर देखेंगे तो आप देखेंगे यह बिंदू S को देखेंगे य कि O के सापिक्ष बिंदू c 284 डिग्री पर है यहां पर आपने सिर्फ डिग्री की बात कि और यह बताया कि कोई इस्थान दूसरे इस्थान से कितनी डिग्री पर है उस स्थान के सही इस्तिती पता करने के लिए हमको अगर एक पैमाना भी लें और यहां से बता है कि यहां से इतनी दूरी पर है, यह पैमाने निर्भार करता है कि आपने पैमाना चुना कैसे है, वो सेंटीमीटर भी हो सकता है, सेंटीमीटर को आप किलोमेटर में कर सकते हैं, तो यह जो पैमाने हैं, इनकी मदद से किसी एक बिंदू के सापेक्ष हम तो रात में जब हम दिशा के बारे जानना चाहते थे तो उस में एक बड़ा अधार होता था भू था धुरूत आरा अपने अच्छी तरह से इसके बारे में उसना होगा धुरूत आरे पर आपने कुछ कहानिया भी सुनी होंगी और वो धुरूत आरा है उसके लिए हमारी मान तारे अपनी जगह बदलते हुँ दिखाए पड़े तो वास्तों में तारे अपनी जगह उसन दिखाए पड़े हैं। लेकिन धुरूत आरे के साथ खास बात है कि वह अपनी जगह नहीं बदलती। कभी आपने सोचा ऐसा कैसे होता है। आप जब विज्ञान पढ़ेंगे हैं जब भुगोल के बारे में ज्यादा पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो धुरूत आरे की सिती है वो प्रित्वी के उत्तरी और दक्षिन धुरू के मिलाने वाले रेखा पर यानि उसके अक्ष पर इस्थित होती है। और अक्ष पर इस्थित होने के कारें, पृत्वी के किसी भी स्थान से हम किसी भी समय पर देखेंगो इसको, तो हमें लगेगा है वो उसी डिगरी पर है, उसी कोण पर है। यहीं एक वज़ा है कि हमें लगता है कि दुरूतारा अपने जगा नहीं बदल रहा है। एक और अपने के लिए हम प्रकाश वर्स की काई का उपयोग करते हैं। और प्रकाश वर्स का मुतलब होता है कि एक वर्स में प्रकाश की किरन जितनी दूरी तैय करती वो एक प्रकाश वर्स होता है। तो पृत्वी से यह हमारे सौर मंदल से, सूर्व से जो धूरूतारी की दू स्यूर्ज से हमारे प्रिथ्वी से उस ध्रूरतारह की दूरी है, वह 323 प्रकाश दूर है. यह पूग शोटी मोटी जानकारिया थी जो आपके अंदर में जिगयासा पैदा करती है, आप अपने आकाश के बारे में, दिशाओं के बारे में, प्रित्वी की दूसरी जानकरियों के बारे में और दीक पढ़ें, नहीं जानकरिया लें और देखें कितना मज़ा आता है जब हम अपनी इन चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं